सुबे की सुरुआत होती है एक गिलास चाय से चाय पीदने के बाद मैं कमरे में जाड़ू लगा देता हूँ उसके बाद मैं जाता हूँ बाहर अपने गंदे दातों को साफ करने उदर मेरा भाई डुबा डुबा खाना बना रहा होता है तो मैं सोचता हूँ क्यों ना इधर तब तब असनान कर लिया जाए तो मैं अपनी दस वर्ष पुरानी तौली और छोटा कचकारे वाली बाल्टी लेकर अपनी नमबर वन सावन के साथ निकल लेता हूँ अब मैं सुन्दर दिख रहा हूँ तो इसी सुन्दरता के साथ मैं अपनी विद्याले की और प्रस्थान करने के लिए बस्त्र धारन कर लेता हूँ भोजन करने के साथ पानी पीते हुए मैं अपनी दुई बाहन जूते के साथ पुस्तकें और बोतल लेकर कुछ चलचित्र खिचते हुए कमरे से बाहर निकलाता हूँ तो तभी याद आता है कि मैं तो अपनी मंगल सुद्र तो भूल ही गया तो मंगल सुद्र पहनते हुए बिद्याले की ओर प्रस्थान कर देता हूँ रास्ते में एक मुझे पुराने वाले सरार्ती हनुमान जी मिलते हैं उन्हें पर नाम करते हुए मैं आगे बढ़ जाता हूँ तो चलते चलते बीच राह में मेरा एक्षा पाठी मिल जाता है जिसका नाम अजी सुनते हो है हम दोनों गुफ्तगु करते करते कॉलेज प्रस्थान कर चुके होते हैं इतनी सफर करते हुए मेरी गले को लगती है प्यास तो वह चल देता है पानी ठंडी करने वाले यंतर के पास और अब मेरे गले की प्यास बुझ जाती है अता अंत में मैं अपनी कक्छा के अच्छे और सच्चे मित्रों के साथ सुरूख होती है पढ़ा आई किसी के साथ रादे रादे और आप भी जाईए पढ़ाई करने फिर मिलते हैं अगले ब्लोग में तब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले